Ravi walks at the uniform rate of 5 km per hour what distance would he cover in 2 hour 24 minutes question क्या रहा है कि अगर Ravi 5 km per hour की speed से walk करता है तो 2 hour 24 minute में वो कितनी distance को travel कर पाएगा तो यह question direct variation का है तो इसके according हम करेंगे नहीं तो हम formula लेका के भी कर सकते हैं इसको तो इसके लिए पहले हम एक table बनाएंगे यहाँ पर लिख देते हैं distance यहाँ पर हो जागा time first condition में distance हमाई पास 5 km वही पर time हमाई पास 1 hour जो की speed से निकला है second condition में distance पूछ रहा है तो उसको एक समाल लेंगे time दिया हुआ है वो 2 hours and 24 minutes दिया हुआ है जिसको हम लिख लेंगे 2.4 hour अब इसको simplify कर लेते हैं तो that variation में ratios एक दूसरे के proportional रहते हैं हमेशा इनकी value में सा constant होगी देते हैं तो एकस की value आ जाएगी 12 किलोमीटर यह हमारा answer हो जाएगा हमस्कार के अज़ इस में जाएगा झाल एक उाएगा झाल झाल झाल